नमस्कार कैसे हैं आप आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि मैं आपके साथ शेर करने जा रही हूँ एक ऐसी टेक्निक जो आपके शरीर में अपने आपको हील करने की क्षमता को जागरत कर देगा यानि शरीर खुद अपनी बिमारियों को ठीक करने लगेगा और इसके लिए आपको इधर उधर कहीं प्रमान खोजने की जर्वत नहीं हैं आप अभी इसे प्रैक्टिस करके देखें आपको खुद पता चल जाएगा कि करते करते आपके शरीर में कितने सारे चेंज़ेस आ ग नमस्कार योग जर्णी में मैं मदू चौदर ही आपका स्वागत करती हूँ देखे योग कहता है कि हमारा शरीर पांच लेयर से बना है पंच कोश से बना है सबसे बाहर का जो शरीर है फिजिकल बॉड़ी जिसे हम अनमे कोश कहते हैं और उसके अंदर है एनरजी बॉड़ जिसे हम प्राण मे कोश कहते हैं और उसके भीतर विज्ञान मे कोश मनो मे कोश और आनन्द मे कोश तो आज हम बात करेंगे जो सेकिंड लेवल है हमारा प्राण मे कोश देखे जब इस प्राण मे कोश में कोई अवरोध आ जाते हैं यानि हमारे शरीर में प्राणों का प्र प्रेशर, डाइबिटीज, हार्ट के ब्लॉकेजिज, थाइरोइड या फिर मानसिक रोग हो सकते हैं जैसे स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डेप्रेशन, नेगेटिव थिंकिंग, तो इस सभी तरह की जो समस्या हैं इन्हें ठीक करने के लिए आप इस टेकनीक को यूज कर सकते हैं, जो स्पोर्ट्समेन हैं, उनकी जो परफॉर्मेंस हैं, उसमें कई गुना सुधार देखा गया है, इस टेकनीक को यूज करने से, तो चलिए बिना देर की हम सीखते हैं कि क्या करना है, आप आरहम से बैठ जाएं, सबसे पहले रिलैक्स हो जाएं, कमर गर्दन सीधी कर लें और अपने आपको मानसिक रूप से तयार करें, इस टेकनीक को यूज करने के लिए, जब हम ये टेकनीक यूज कर रहे हैं, दो खास चीज़े आपको याद रखनी हैं, पहला आप लगातार लंबी गहरी सांसे लेते रहें, और दूसरा, मन ही मन ऐसा महसूस करना कि जो भी समस्या आपके शरीर में हैं, मान लिजे कहीं दर्द हो रहा है बहुत तेज या कहीं ब्लॉकेज़ आ चुके हैं, या शरीर का कोई अंग ठीक से काम नहीं कर रहा है, या आपको बहुत चिंता हो रही है, पूरा ध्यान इस बात पर रखना है कि इस टेकनीक को यूज करत करते वो समस्या धीरे धीरे दूर होती जा रही है, आप देखेंगे कमाल का असर होता है, तो शुरुआत करते हैं, नौ पॉइंट से तो पहला पॉइंट है आपके सिर के सब से उपर, यह जो चोटी का स्थान है, जहां पर सहस्तरार चक्र होता है, यहां से आप टैपिंग करना शुरू करें, चाहें तो आप अपनी आखें बंद करने, लंबा गहरा सांस लें, पूरा सांस बाहर छोड़ दें, लगातार मन में यह विचार कि मेरा शरीर, मेरा मन शान्त होता जा रहा है, रिलैक्स होता जा रहा है, मेरे शरीर के सारे रोग दूर होते जा रहे हैं, मेरा दर्द ठीक होता जा रहा है, तनाव धीरे-धीरे कम होता जा रहा है, सांस भरें, सांस छोड़ें, रिलैक्स, दूसरा पॉइंट आपके आईब्रो के दोनों तरफ, यहां पर आपको एपिंग करना है, जहां से आपकी आईब्रो की शुरुआत है, टैप करना शुरू करें, बिल्कुल हलके हातों से, लंबी गहरी सांसे लेते रहें, महसूस करें अपने शरीर और मन में आ रहें बदलाव को, शरीर के रोग धीरे धीरे दूर होते जा रहे हैं, करते रहें आप साथ में, आप अभी महसूस करेंगे कि कितना अच्छा असर आ रहा है, मेरा तनाव कम होता जा रहा है, दर्द ठीक होता जा रहा है, मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ, या कर रही हूँ, रेलेक्स, तीसरा पॉइंट, आँखों के दोनों तरफ, यह जो कॉर्णर्स हैं, यहाँ पे पास में आप टैप करेंगे, देखे, योग कहता है कि हमारे शरीर में कुछ ऐसे मर्म स्थान होते हैं, जिन्हें अगर दबाव दिया जाए, तो इनका असर आपके पूरे शरीर पर होता है, क्योंकि यह मर्म स्थान आपके पूरे शरीर से अलग लगंगों से जुड़ेवे हैं, आपके मस्तिश्क से जुड़ेवे हैं, तो जब यह तंत्रिकाएं एक्टिवेट हो जाती हैं, पूरे शरीर में रिलाक्सेशन आने लगता है, बलड का फ्लो बढ़ता है, जादा ऑक्सिजन पूरे शरीर में पहुँचने लगती है, इंक्लूडिंग यॉर ब्रेन, और इसका सीधा प्रभाव आपके रोगों पर, आपके शरीर पर, आपकी मन की स्थिति पर परपड़ता है, महसूस करें, शरीर में आ रहे हैं रिलाक्सेशन को, मेरा दर्द, मेरे तनाव दूर होते जा रहे हैं, सांस भरें, सांस छोड़ें, रेलाक्स, यह बहुत इंपोर्टेंट है, कि आप पूरे विश्वास के साथ इस प्रक्रिया को करें, और साथ में करते रहें, आखों के नीचे, यह जो आपके गालों की यह जो हटी है, चीक बोन, तो आखों से बीच वाले भाग के ठीक नीचे, यहां पर आप प्रेस करें पूरा ध्यान अपने शरीर के भीतर रखें, अपने अंदर हो रहें, बदलाओं को महसूस करें, यकीन मानिए यह टेकनिक इतनी एफेक्टिव है, लाखों लोग रोजाना इसका फायता उठाते हैं, सबसे पहले तो आपका मन शान्त हो जाता है, और उसके बाद शरीर की ही होना शिरू हो जाती है, खासतोर से वो लोग जिनने बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, एंग्जाइटी रहती है, पैनिक अटैक्स आते हैं, वो जब इस टेकनिक को यूज करते हैं, इनी डियेट असर दिखाई देता है, किसी एक भाग पर जहां आपको ज्यादा अच महसूस करें अपने अंदर आ रहें रिलैक्सेशन को, लंबी गहरी सांसे लेते रहें, और रिलैक्स, नेक्स पॉइंट आपके नाक और जो उपर वाला होट है, इसके बीच में, यहाँ पर, जो ग्रूप जैसा दिखता है, यहाँ पर टैप करें, महसूस करें, रोग दूर हो रहें हैं, शरीर में जो दर्द हो रहा था, वो ठीक होता जा रहा है, मेरा शरीर अपने आपको हील कर रहा है, शरीर के हर एक भाग की हीलिंग हो रही है, सारे अंग ठीक तरीके से काम कर रहे हैं, मेरा हार्ट, मेरे लंग्स, मेरी किड्नी, मेरा पैंक्रियास, मेरा लेवर, ठीक तरीके से काम कर रहे हैं, ब्रेइन को जादा से जादा ऑक्सिजन मिल रही है, मन शान्त होता जा रहा है, रिलाइक्स, नेट्स्ट, होट के नीचे, ठोड़ी पर होट के ठीक नीचे, नीचे वाले होट के ठीक नीचे, जो हल्का सा गड़ा सा नजर आता है, यहां, बहुत कमाल की टेक्निक है, अभी तक आप महसूस भी कर पा रहे होंगे, कितना अच्छा असर आ रहा है आपके शरीर पर, मन पर, यह अभी हमारा पहला राउंड चल रहा है, आप इस टेक्निक के तीन राउंड्स, चार राउंड्स तक कर सकते हैं, शरीर किस्तेती अगर ठीक नहीं है, तो आप इसे लेट कर भी प्रयोग कर सकते हैं, और सबसे खास चीज़, कि इसे दिन के किसी भी समय किया जा सकता है, जब भी आपको ज़रूरत महसूस हो, करते रहें, महसूस करें, शरीर की हीलिंग को, देखिये, जितनी भी हीलिंग टेक्निक्स हैं, वो योग से, आयुरवेज से आई हैं, और आज इन्हें साइंस भी मानता है, यह जो टेक्निक हम यूस कर रहे हैं, इसे EFT कहा जाता है, Emotional Freedom टेक्निक, बहुत कमाल की टेक्निक है, इसके पाद जो अगला पॉइंट है, आपकी जो कॉलर बोन होती है यहां पर, उसका जो बीच का इस्थान है, यहां पर आपको दो हड़ियां महसूस हो रही होगी, उससे थोड़ा सा नीचे आएं, और साइड में, यहां पर आपको टैप करना है, एक्जेक्ट लोकेशन अगर आप नहीं लोकेट कर पा रहे हैं, तो पूरी कॉलर बोन के नीचे आप इस तरह से टैपिंग कर सकते हैं, यहां फिंगर्स के टिप से टैपिंग करने हैं, आपको, रिलेक्सेशन को महसूस करते रहें, लंबा गहरा सांस लें, और पूरा सांस बाहर छोड़ दें, महसूस करें इन सांसों के साथ, सारे रोक, सारे दर्द, बाहर जा रहे हैं, पूरा ध्यान उस विशेश भाग पर जहां आपको कोई प्राबलम है, जहां आपको हीलिंग की जरूरत है, महसूस करें मानोशरीर का उबरा खून उस भाग की तरफ दौर लगा रहा है, अपने साथ हीलिंग पार लेकर, जादा से जादा ओक्सीजन लेकर, निूट्रीशन लेकर, और अमाल की हीलिंग हो रही है, इसके पाद आप अपने हाथों के यह जो दोनों साइब से यहां पर उंगलियों से इस तरह से टैप करेंगे, गहरी गहरी सांसे लेते रहें, कैसा लग रहा है आपको, मुझे एक कॉमेंट करके जरूर बताईएगा, अभी तक मुझसे लाखों लोगों ने शेयर किया है, कि यह इतनी कमाल की टेकनीक है, कि करते करते उन्हें गजब का सुधार महसूस हुआ, अपनी शारेरिक और मानसिक स्थिती में, भावनाओं पर नियंतरना आ जाता है, कई बार होता है ना कि शरीर में बीमारी पता नहीं चलती है, क्या रोग है, सब कुछ अच्छा है, खाना पीना अच्छा है, कोई रोग भी नहीं है, लेकिन फिर भी हम खुश नहीं रहते हैं, स्वस्थ फील नहीं करते हैं, इस टेकनीक को यूज़ करके देखिएगा, जिर से लेकर पैर तक असर आता है, ना सिर्फ शरीर के स्तर पर बल्कि मन के स्तर पर, महसूस करें अपने शरीर की हीलिंग को, दर्द ठीक हो रहे हैं, ये दर्द शरीर के किसी भी भाग का हो सकता है, कितना भी क्रोनिक पेन हो, ठीक होने लगता है, मन के दर्द भी ठीक हो जाते हैं बस उसे अनुभव करना है अगला पॉइंट है आपकी आमपेट्स यानि जो बगल होती है वहाँ पर इस तरह से चार उंगलियों से आपको टैपिंग करना है शुरू करें और साथ में सुनते भी रहें लंबी गहरी सांसे लेते हुए टैपिंग करें और महसूस करे कि नीचे आपको करना है . अगर योग की भाषा में कहें तो यहां पर जो पर से क्लीृनिंग में के तो यहां पर जो नंक्योंटे को पर בakes जो के जो रहेँ किरी रिसाइट करना शुरू करें, चार उमलियों से इस तरह से आपको टैप करना है, एक लंबा गहरा सांस लें, पूरा सांस बाहर छोड़ दें, महसूस करें सांसों के साथ शरीर के सारे रोग, सारे दर्द, सारे तनाव बाहर जा रहे हैं, मैं रिलैक्स होता जा रहा हूँ, शरीर की हीलिंग हो रही है, मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ, कैसा लग रहा है आपको, यह टेक्निक है ही इतनी असरदार, सिर्फ एक दिन आप इसे प्रेयोग करके देखिएगा, मेरा दावा है, आप खुद इस वीडियो को उन लोगों के साथ शेयर करेंगे, जि कर देखिएगा करेंगे।